पार्थ के बेहत करीब होकर तभी कमरे में पहुचती है सेजल और वो पार्थ और टैनी को करीब देख घुसे से निकल जाती है कमरे से बाहर वेल एक तरफ सीरियल दिल से दिल तक में जहां पार्थ और टैनी को करीब देख सेजल होती है नाराज वहीं सीरियल की कहानी में आता है ट्विस्ट जब डाइनिंग टेबल पर ठक कर सो जाती है टैनी और सेजल के लाख कोशिशों के बावजूद नहीं उठती तभी सेजल उस पर पानी फैंक कर जाती है जिसे देख पार्थ होता है सेजल पर गुसा तभी पौईनी आंटी भी प मुझे भी अपने चॉल का महौल चाहिए, पंकी की आवाज चाहिए, मच्छर चाहिए, एक दमालेशान से कमरे मुझे छोड़ दिया, मुझे कहान नीन दाने वाली है, सो इसी लिए टाइनिंग टेबल पे लोग नाश्ता करते है, खाना खाते है, श्रीनाज जी का भोग लगता है, वहाँ पे ये लड़की सुबे सुबे सो रहे है, खरांटे मार के, वो भी गंदा सा टेवन फेंड लगा के, ये कैसे चलेगा?